हेलो गुड मॉर्निंग आप सभी को हमारे प्यारे टेरिस गार्डन से। आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको अपने घर में जितने सारे गुलाब के प्लांट लगाए हूँ उसको दिखाऊंगा। तो गुलाब के प्लांट को दिखाने से सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा एक प्लांट में कितने सारे कली आए हुए हैं और इसको किस तरीके से आप ला सकते हैं, दिखा सकते हैं, कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक प्लांट दिखा रहा हूँ, यहाँ से इसका बर्ड्स देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, लगभग एक प्लांट में जो है इस वाले प्लांट में बारह ऐसे कली है छोटे छोटे। तो मेरे बहुत सारे व्यूअर बोलते हैं कि हमारे जो गुलाब का प्लांट है उसमें कली नहीं आ रहे, गुलाब नहीं बन रहे। सारा चीज़ बताऊंगा एकदम पूरी कंप्लीट। मैं एक प्लांट आपको दिखाया, एक प्लांट है बारह कली। दूसरा प्लांट मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए कम्प्लीटली देख सकते हैं कितने सारे छोटे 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 रोजेस अभी आए हुए हैं। और भी मैं आपको दिखाता हूँ, जो भी गुलाब के प्लांट मैं आपको दिखाऊंगा सभी में देखिए कली देखिएगा। यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नीचे की तरफ जब हम आते हैं तो और एक दो है। टोटल यहाँ पे देख सकते हैं दस ग्यारह गुलाब इसमें भी आने के लिए तैयार हैं। इस वाले गुलाब में भी आपको दिखाता हूँ, कली देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात सात, इसमें भी तो मैंने आपको दिखा दिया। और इसमें मैं आपको लेकर के चलता हूँ, इसमें वाइट रोज में देख सकते हैं कितने सारे कली हैं। अभी एक तो खिला हुआ है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें भी मैं आपको दिखाता हूँ ये वाला रोज में, इसमें भी देखिए कितने सारे कली हैं, एक दो तीन चार पाँच। तो ये कैसे पॉसिबल हो रहा है कि हमारे गुलाब के प्लांट में इतने सारे कली जो हैं आ रहे हैं। सारा कुछ नॉलेज देने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो गुलाब प्लांट के रिगार्डिंग हम लोग चार से पाँच पॉइंट यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कि इतने सारे जो हमारे प्लांट में कली आ रहे हैं तो किस तरीके से आ रहे हैं, हम कौन सा फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग फर्टिलाइज़र की बात, दूसरी हम लोग बात करेंगे इसकी सॉइल का प्रिपरेशन का, तीसरा हम लोग बात करेंगे इसमें प्रूनिंग का जो कि बहुत ज़्यादा अहम रोल रहता है, चौथा हम इसको बात करेंगे कि किस तरीके से हमें इसमें ठंडी के सीजन पे भी वाटरिंग करना चाहिए, और पांचवा जो हमें वीकली फर्टिलाइज किस तरीके से करना चाहिए गुलाब के प्लांट का। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो को में ज़रूर मिलेगी, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। बात कर लेते हैं गुलाब का प्लांट लगाने के लिए सबसे अच्छा जो है grow bags या फिर मिट्टी के गमले का साइज क्या होना चाहिए ताकि हमारा जो गुलाब है वो प्रॉपर तरीके से खिल सके, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा बड्स आ सके। तो प्रॉपर साइज जो होता है वो होता है अठारह इंच का मिट्टी के गमले या फिर grow bags. मैंने दोनों पे लगाया है। इसमें हालांकि ठंडी आ चुका है, अब हम इसमें फिर से रिपेंट करेंगे। हम हर साल ठंडी में इसमें रिपेंट करते हैं। तो अठारह इंच के जितने भी मिट्टी के grow bags या फिर मिट्टी के पॉट या फिर इस तरीके से ग्रीन grow bags है, वो परफेक्ट रहता है गुलाब को लगाने के लिए। तो हमने देख देख, दिखा सकते हैं आपको जितने सारे पॉट है, एक, दो, सभी पॉट जो है 18 इंच के हैं इस तरीके से और इसमें से हमने लगाया है। तो कोशिश कीजिए सबसे पहला चीज़ जो भी आप गुलाब के प्लांट लगा रहे हैं तो उस गुलाब के प्लांट का grow bags या फिर पॉट का साइज रखिए, वो रखिए 18 इंच। दूसरा चीज़ हम लोग बात करेंगे इसकी सॉइल का प्रिपरेशन का। सॉइल की बात करें तो सॉइल हमें हर साल चेंज करना पड़ता है गुलाब के प्लांट के लिए। जब भी आप सॉइल का प्रिपरेशन करें तो ध्यान रखें कि आपको जो सॉइल चेंज करना है वो स्टार्टिंग ठंडी में करना है। अक्टूबर नवंबर में आप इसमें सॉइल का चेंजिंग कर दीजिए और सॉइल का जो प्रिपरेशन करना है वो करना है 50 परसेंट गार्डन सॉइल का और 50 परसेंट vermicompost का। तो 50 परसेंट गार्डन सॉइल कहने का मतलब है कि जैसे मुझे ये अगले साल चेंज करना है तो इसका जो मात्रा रखेंगे, इस मिट्टी का मात्रा रखेंगे हम लोग, वो रखेंगे फिफ्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट हम लोग रखेंगे vermicompost की मात्रा। तो हर साल स्टार्टिंग ठंडी में आप जो है पूरी मिट्टी, इसकी एक तिहाई मिट्टी को खाली करके फिर से न्यू मिट्टी के साथ जो है vermicompost को ऐड करके डाल दीजिए, ताकि आपका प्लांट जो है फिर से रीजनरेट हो सके। गर्मी के दिनों पे भी गुलाब के बारे में हमने डिस्कस किया था किस तरीके से हम लोग गुलाब के प्लांट को बचा सकते हैं। तो सॉइल का जो प्रिपरेशन करना है वो मैंने बताया पहला पॉइंट कि 50 परसेंट गार्डन सॉइल और 50 परसेंट vermicompost जो कि चेंज करना है आपको स्टार्टिंग ठंडी के हर साल में। दूसरी चीज़ अब हम लोग बात कर लेते हैं, इसका जो मेन फैक्टर होता है वो होता है प्रूनिंग। हमें प्रूनिंग भी करना चाहिए। जैसे हमने सॉइल को चेंज किया, मान लीजिए आप मेरा ये वीडियो आज देख रहे हैं और आज आप ये सारे प्रोसेस कर रहे हैं, तो जब भी आप मिट्टी को चेंज करेंगे यानी कि सॉइल को चेंज करेंगे, चेंज करने के तुरंत बाद ही जो है आप अपने प्लांट में प्रूनिंग कर सकते हैं। तो प्रूनिंग क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो प्लांट है, ये वाला गुलाब का प्लांट है, इसमें सभी ब्रांचेस में से इस तरीके से छोटे छोटे कली आए हुए हैं, लेकिन ये ब्रांचेस में कली नहीं आया हुआ है। तो सिंपली हम इस ब्रांच को कट आउट कर देंगे नाइफ से या फिर कैंची से, अच्छी तरीके से इसको हम लोग कट आउट कर देंगे और इससे जो मेरा नया ब्रांचेस निकलेगा उसमें फिर बड्स देखने को मिलेगा। यानी कि जो भी बेकार ब्रांचेस है, जैसे कि ये ब्रांचेस से मेरा फूल आ चुका है तो दोबारा और आने के चांसेस नहीं रहता है। तो सिंपली हम इसको यहाँ से प्रूनिंग करेंगे, यहाँ से जो इसका मेन ब्रांचेस है, मेन ब्रांचेस से हम इसको प्रूनिंग करेंगे। तो दूसरा चीज़ जो होता है इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है वो होता है प्रूनिंग का। तो प्रूनिंग को भी आपको जब सॉइल को चेंज करेंगे तभी आपको प्रूनिंग करना चाहिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी वीकली फर्टिलाइजर के लिए हम लोग क्या-क्या यूज कर सकते हैं। इसका वीकली फर्टिलाइजर के लिए दो तीन चीज़ आप इसमें डाल सकते हैं। पहला चीज़ जो है, आप यदि सॉइल को चेंज करेंगे, सॉइल को चेंज करने के बाद जो है आप वीकली जो है सीवेड लिक्विड फर्टिलाइजर का यूज करेंगे, जिसका कि कंप्लीट वीडियो हमने अपने यूट्यूब चैनल पे दो से तीन दिन पहले अपलोड किया है कि सीवेड लिक्विड फर्टिलाइजर का यूज़ हमें अपने प्लांट में रेगुलर करना चाहिए वीकली फर्टिलाइज के तौर पे, जिसका रिजल्ट आपको ये देखने को मिलेगा। इसके अलावा आप जो है इसमें डाल सकते हैं रॉक फॉस्फेट। तो रॉक फॉस्फेट का आपको यूज करना है अपने गुलाब के प्लांट में महीने में एक बार, वो भी एक मुट्ठी। तो रॉक फॉस्फेट और सीवेड लिक्विड फर्टिलाइजर का सेपरेट वीडियो दोनों को अलग-अलग करके मैंने दिखाया है अपने यूट्यूब चैनल पे कि किस तरीके से यूज करते हैं, तो उसको भी जरूर देखिएगा और उससे समझ जाइएगा कितनी मात्रा में हमें रॉक फॉस्फेट और कितनी मात्रा में सीवेड लिक्विड फर्टिलाइजर का यूज हमें अपने प्लांट में वीकली फर्टिलाइजर के तौर पर करना चाहिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने अपने टेरेस गार्डन में कौन कौन सा किस टाइप का गुलाब के फ्लावर को लगाया है। सबसे पहला टाइप मेरा ये रहा, आप देख सकते हैं कम्प्लीटली ये कुछ दिन पहले खिला था, ये भी हाल फिलहाल में खिलने के लिए तैयार है। दूसरा है वाइट रोज़, तो वाइट रोज़ का भी देख सकते हैं कम्प्लीटली अभी खिला हुआ है, एक नहीं करीब दो तीन अभी प्लांट सॉरी फूल आए हुए हैं गुलाब के रोज़ पे। अब मैं आपको तीसरा दिखाता हूँ, यहाँ पे इस तरीके से टेबल रोज़ जो कि काफ़ी छोटे होते हैं और काफ़ी ब्रांचेस में आते हैं। इसमें से देख सकते हैं इतने सारे आए हैं, इसमें आने के लिए तैयार हैं। इधर भी काफ़ी आने के लिए तैयार हैं और इधर भी देख सकते हैं कम्प्लीटली गुच्छे में गुच्छे आए हुए हैं। और चौथा टाइप यहाँ पे आप ये देख सकते हैं, ये कुछ दिन पहले खिला था, अभी ये छोटे छोटे हैं, अभी ये खिला नहीं है। पांचवा यहाँ पे यहाँ से देख सकते हैं येलो रोज को, जो कि आने वाले टाइम में सात आठ इसमें खिलेगा, तो मैं ज़रूर आपको दिखाऊंगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं एक रोज़ इस टाइप का है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपको डिस्कस किया किस तरीके से गुलाब प्लांट का केयर करते हैं। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर इस तरीके का गार्डन से रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं हम लोग को इस गार्डन का नेक्स्ट अपडेट लेकर के।